हेलो दोस्तों, Rajasthan gk के क्वेश्चन में दोस्तों आपका welcome है। दोस्तों अभी तक study Rojgar यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब भी। तो आज का पहला क्वेश्चन है, Rajasthan राज्य में अंगूरों का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? तो गंगानगर जिले में होता है अंगूरों का सबसे ज़्यादा उत्पादन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan राज्य में स्थलीय सीमा की कुल लंबाई कितनी है? तो 5920 किलोमीटर है स्थलीय सीमा की कुल लंबाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan राज्य का कौन सा नगर तस्तरी नुमा बेसिन पर बना हुआ है? तो उदयपुर जो नगर है वो बना हुआ है दोस्तों तस्तरी नुमा बेसिन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में सर्वाधिक प्राचीन चित्रित ग्रंथ कहाँ मिले हैं? तो जैसलमेर पुस्तक भंडार में मिले हैं सबसे प्राचीन चिन्हित ग्रंथ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में संत धन्ना का जन्म कहाँ हुआ था? तो ये धुवन गांव के अंदर हुआ था दोस्तों संत धन्ना का जन्म। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में विदेशी पर्यटकों का सबसे अधिक आकर्षक का केंद्र है? तो पुष्कर है दोस्तों सबसे अधिक आकर्षित करने वाला पर्यटक स्थल दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में लहरिया और पोमचा प्रसिद्ध है? तो ये जयपुर के फेमस है दोस्तों, लहरिया और पोमचा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में मैंगनीज हेतु सबसे बड़ा उत्पादक जिला कौन सा है? तो बांसवाड़ा है दोस्तों मैंगनीज हेतु सबसे बड़ा उत्पादक जिला दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में ब्यावर बादशाह मेले के प्रसिद्ध तथा बूंदी में कौन सा मेला प्रसिद्ध है? का मेला प्रसिद्ध है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में पोकरण के पास रामदेवरा का कौन सा मेला लगता है? तो वहाँ पर जो लोक संत है रामदेव जी, उनका मेला लगता है दोस्तों रामदेवरा के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan के नृत्य नाटक सूरदास और शंकरिया किस पेशेवर जाति से संबंध रखते थे? तो सपेरा जाति से संबंध रखते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan के डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी है? तो माही नदी है डूंगरपुर और बांसवाड़ा को पृथक करने वाली नदी दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Rajasthan में वाली शुष्क और धूल भरी आंधियों को क्या कहते हैं? तो इसे लू कहते हैं दोस्तों, धूल भरी आंधियों को। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, Rajasthan में कौन सा शिवालय में 3 स्वयं भू शिवलिंग विराजमान है? तो नीलकंठ शिवालय में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rajasthan में किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? तो विजय सिंह पथिक को माना जाता है किसान आंदोलन का जनक दोस्तों। अगर दोस्तों Rajasthan gk के क्वेश्चन पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कीजिए और कमेंट करके हमें बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों।